नमस्कार, आज का वीडियो हम बनाने वाले हैं मिलावट के ऊपर। जो cattlefeed या जो चारा या green fodder, dry fodder, जो कुछ भी आप बोलिए, इसका मिलावट के ऊपर बात करेंगे, adulteration के ऊपर। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, जब हम हमारे आँखों के सामने हमारे खेत में उगाते हैं तो हमें हंड्रेड परसेंट मालूम है कि जो हम उगा रहे वो हमारे गाय बकरी को खिलाते हैं, तो उसमें कोई टेंशन नहीं है। पर जब आप बाहर से कुछ परचेस करके लेके आते हैं तो हमें थोड़ा उसके ऊपर डाउट आता है। कभी-कभी उसमें क्या मिक्स रहता है हमें मालूम नहीं है। जब हरा चारा है या सूखा चारा है उसके बारे में सोचेंगे तो ठीक है, कभी-कभी हम एडजस्ट कर लेते, कभी-कभी हमें उसमें भी मिलावट दिखती है, ये कुछ अलग है, कभी-कभी वो सड़ा हुआ भी रहता है, पर हम ऑप्शन नहीं रहता तो परचेस करते हैं। मेन गुड हेवी डेंसिटी वाला जो हम बोलते हैं, जिससे दूध बढ़ता है, हम बोलते हैं ना मक्के का ऑयल केक्स बोलते हैं, अलग-अलग टाइप के ना जो रहते, जो बेसिकली आज की तारीख में उसके ऊपर ही बहुत से लोगों का farm है, उसके ऊपर डिपेंड है, क्योंकि उसके सहारे चल रहा है। क्योंकि जो हरा चारा या सूखा चारा जो आज की तारीख में उगाया जाता है उसमें इतना nutrition नहीं होता है। तो nutrition के बारे में अगर कोई बात करेंगे तो उसको एडजस्ट करने के लिए cattlefeed का सहारा लिया जाता है, जो बैग्स में उसको हम पेलेट्स के फॉर्म में भी रहता है ना, तो वो तो उसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे। पर एक बेसिक मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ कि जब हम बाहर से परचेस करते हैं cattlefeed, तो कभी-कभी हमें ये पता ही नहीं चलता कि इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स है, क्या-क्या मिलावट है। क्योंकि ये किसी डाउट नहीं ले रहा हूँ मैं, पर बहुत से चीज़ें ऐसी है मेरे सामने आई है, इसलिए मैं बताना चाहता हूँ। वापस मैं बताना, ये बोलना बहुत ज़रूरी है। मैं कोई आ, बोल रहा नहीं हूँ कि सब फ्रॉड है या ऐसा कुछ, बिल्कुल नहीं। कुछ लोग हैं और कुछ लोग ब्लाइंडली एक्सेप्ट करते हैं ना, ये नहीं होना चाहिए, इसलिए ये क्वेश्चन मार्क खड़ा हो जाता है। ठीक है, और जो इसमें खड़ा नहीं हो सकता, तो ये डिफ्रेंशिएट करने के लिए मुझे आपको ये पॉइंट बताना ज़रूरी है। हमने कुछ ऐसे भी जगह देखे हैं जो cattlefeed जो है वो कभी-कभी सड़ा हुआ सीड, बारिश में भीगा हुआ मक्का है, सोयाबीन है, उसमें कुछ भी मिलावट करके उसको पेलेट्स में कन्वर्ट करके आपके सामने आ जाता है। उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स भी मिक्स किया जाता है। कभी-कभी यूरिया का कॉन्सेंट्रेशन लेवल इतना हाई रहता है, क्योंकि उसका भी कुछ कैलकुलेशन है ना कि हंड्रेड के जी में आपका एक किलो यूरिया होना चाहिए। कोई कोई लोग दो दो तीन तीन किलो चार चार किलो यूरिया डालते, आपको तो बिल्कुल पता नहीं चलेगा उसमें क्या क्या अलग अलग टाइप के केमिकल्स लगाया उसमें डाला है जो हार्मफुल हो सकते हैं। कभी-कभी कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट्स हो सकते हैं जो एक्सपायर्ड है पर आपको तो दिखता नहीं है, वो उसमें इंग्रेडिएंट्स है। तो ये एक अलग सी मतलब ये सोचने वाली बात है। ये आपको मैंने एक सवाल खड़ा किया है कि जो आप आपके गाय को बकरी को खिलाते हैं वो कभी-कभी प्रोडक्ट्स आपके सामने बनता नहीं है, तो आप उसके ऊपर विश्वास कैसे रखेंगे। अगर कोई जेन्युइन कंपनी है फॉर एग्जांपल कोई अमूल है या फिर गोदरेज है, इनका कैसा हम एक पकड़ सकते कि एक स्टैंडर्ड रहेगा तो इसमें कोई इशू नहीं रहता है। पर कुछ ऐसे भी नॉन ब्रांडेड कंपनीज़ है जो इतना नाम नहीं है, पर कुछ प्राइस के ऊपर, कॉम्पिटिटिव प्राइस के ऊपर जब market में लेके आते हैं तो थोड़ा गड़बड़ भी रहता है उसमें, और उसके वजह से कभी-कभी पॉइजन होने का चांसेस होता है। ये जो कॉन्सेप्ट है hydroponic, इसमें एक बात ऐसी है कि जो कुछ भी है आपके सामने बनता है। अगर आप इसमें barley यूज़ करो या मक्के यूज़ करो, आप आपके जैसा आप आपके खेत में उगाते हो, जिसमें आपको हंड्रेड परसेंट कोई डाउट नहीं है। अगर आप उसमें कुछ फर्टिलाइज़र डाल रहे हो तो आपको मालूम है आप कितना यूरिया डाल रहे हो, कितना फास्फोरस डाल रहे हो, पोटेशियम डाल रहे हो, आपको सब कैलकुलेशन है। आपको ये पता ही नहीं चलता है ना कि जो बाहर से फीड आ रहा है उसमें कितना मिलावट किया है, जब वो नॉन ब्रांडेड रहता है तो। अब ब्रांडेड नॉन ब्रांडेड ये अलग बात हो गई, पर कुछ तो डाउट आ सकता है ना आपको। और ऐसे बहुत से जगह जब एक चीज़ आप ध्यान में रखना, जब कॉस्ट कम करने का कोई काम करता है ना तो वहाँ पे डेफिनेटली जब कोई चीज़ चीप होती है ना तो उसमें डेफिनेटली कोई ऐसी हरकत की जाती है ना कि वो डाउट आने जैसा रहता है। market में रेट तोड़ने के लिए कुछ लोग ऐसी मिलावट करते हैं, एकदम सब स्टैंडर्ड सीड्स रहते हैं जो कहाँ से तीन रुपया चार रुपया, या फिर कोई लोग जो राशन का गेहूँ रहता है या कोई भी अनाज रहता है, चावल बीवल, उसको मिक्स करके ग्राइंड करके, क्योंकि एक बार वो ग्राइंड हो गया तो आपको बिल्कुल पता नहीं चलता है। ठीक है, कभी-कभी ऐसा मैंने देखा है कि वहाँ पे कितने चूहे मरे हुए रहते हैं और वही फीड, मतलब आप इमेजिन नहीं करेंगे, मैं अभी ज़्यादा तो नहीं बता सकता, पर आप एक समझ सकते हो कि जब आपकी आंखों के सामने जब फीड नहीं बनता है तो आपको तो क्वेश्चन मार्क खड़ा हो सकता है। ये जो चीज़ है, जो खुद के ज़मीन पे चारा उगाने का जो एक आनंद रहता है ना, वो आनंद आप इसमें भी ले सकते हैं। आपकी आंखों के सामने आप चारा उगाएंगे और आप आपके बकरे को या गाय को खिला सकते हैं। इसमें कोई डाउट नहीं रहेगा आपको कि इसमें कोई Adulteration रहेगा, हंड्रेड परसेंट आपके सामने बनेगा। अगर आप इसमें कोई अच्छा क्वालिटी का और दूसरा सीड यूज़ करना है तो आपको यूज़ कर सकते हैं। कोई लोग सनफ्लावर सीड्स भी यूज़ करते हैं फैट कंटेंट के लिए, तो ये आपका ऑप्शन है। आपको जो डालना है आप इसमें डालो, स्प्राउट करो और खिलाइए आपके जानवरों को। ठीक है, कोई मुर्गी का फीड बनाता है तो उसमें सनफ्लावर सीड्स भी डालते हैं, कोई ऐसे लेग्यूम्स यूज़ करते हैं जो स्प्राउट करके उनको खिलाएंगे तो अच्छा रिजल्ट आता है। जो कुछ भी है आपके हाथ में कंट्रोल रहेगा। तो ये एक चीज़ मैंने ये क्यों बताना मैं ज़रूरी समझता हूँ कि जब आप hydroponic fodder पे स्विच होते हैं ना तो आपके हाथ में कंट्रोल आता है, और जब आप बाहर से कुछ परचेस करते हैं तो कभी-कभी ये डाउट खड़ा हो सकता है कि इसमें कुछ मिलावट है क्या, क्योंकि बैग पे तो लिखा जाता है, इसमें इतना प्रोटीन है, फैट है, ये ये है। आपको ये थोड़ी मालूम है कि ये इससे कौन से गंदे जगह से जगह से इसको उठा के लेके आए हैं, या उसको मिक्स करने के बाद तो कुछ उसको फ्लेवर दिया जाता है, ठीक है, इसे ही बोलते हैं Adulteration. तो इसमें ये डाउट है और हमारे यहाँ पे इतना क्वालिटी चेक्स नहीं होता है, ये सबको मालूम है। मतलब इंडिया हो या फिर और दूसरा भी कोई कंट्री हो, यहाँ पे इतना क्वालिटी चेक्स नहीं होता है, तो आसानी से यहाँ पे Adulteration हो सकता है। तो ये पॉइंट आपको समझना बहुत ज़रूरी है, ये इसके अंदर आपका Adulteration बिल्कुल नहीं रहेगा। Thanks for watching this video.